जी हाँ आप देख रो रोहिलो जी और NAC की रिकूट्मेंट की नोडिफिकेशन आ चुकी है और उसके ओनलाइन फर्म फिलिंग की डेट अभी तक अनौन्स नहीं हुए अगर नहीं मिल पाएगी जो आपके लिए हो सकता है जाया हुए करता है लॉस का काम करें तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और मैं एक और बात बता दो कि वीकली में एक्रीकाटर से ॵेडिटेड करेंट अफ हर्स लेकर आता हूं अगर आप किसी भी एकजाम के तैयारी कर रहे हैं एक्रीकलचर से जाकर देख सकते हैं तो आप इस वीडियो को भी देखना ना भूलें अगर आप फर्दर अप्टेड़ेट रहना चाहते तो आप मुझे चाहें तो फेस्बुक पर भी फॉलो कर सकते हैं चलिए अब बात करते हैं एक एक पोस्ट की सबसे पहले बात करेंगे ट्रेणी की फिर बात करेंगे सीनर ट्रेणी की फिर बात करेंगे एमटी पोस्ट की तो ट्रेणी के लिए जो कटाओफ है मैं एक एक ट्रेडवाइस बताओंगा ट्रेडवाइस कहने का मतलब है सबसे पह प्रेट चाले यह है ट्रेणी एक ग्री के लिए अगर आप इस चैनल पे नए हैं और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी दबा दे ताकि रिसेंट अपडेट्स आपको मिलते रहें और बहुत ही मेहनत से और बहुत ही इंपडेट्स आपके लिए मैं लेकर आता हूँ तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें तो ट्रेनी एग्री के लिए जो कट आफ है था पिछले साल का यह 2019 का कट आफ है ज़स्ट प्रिवेसर के रिक्रूट्मेंट की कट आफ है जो आपको मैं बता रहा हूँ अन्रिजर्व कर्टेग्री दर इस जनरल के लिए 75.75 मार्क्स गये हुए थे और फंडेड हंडेड हंडेड मार्क्स की एक्जाम होती एक्जाम पैटन भी मैं आपको बताऊंगा OBC के लिए 74.75 मतलब एक मार्क्स कम, SC के लिए 71.50, थ्री मार्क्स ऑल्मोस्ट कह सकते हैं, HD के लिए 69.25 उसके बाद अधर पी एच, अधर कर्टेग्री इसके लिए आप देख सकते हैं कै ये था inie एकरक्स क्यर लिए कड़ उशके बाद है ट्रेनी मार्केटिंग दो तरह के पोस्ट आते हैं करे ट्रेणी में पिनい अगरी कल्चर्रेणी ट्रेनी एक्री कहने का मतलब है कि वह है फिरुसक्ष और पर नेक्स्ट की लिए लोगों एक पोस्ट आता है मतलब स्पोस्ट की लिए की ओर दियुक्त के लिए। इसके सलेरी भी बहुत कम होती है और ट्रेनीस टॉर प्रेख सकते हैं गडभ मेंद Means 63.75 उसके बाद ओब CTC के लिए 62.25, ST के लिए 63.25 और SC के लिए 55.75, मतलब इसमें इसका cutoff थोड़ा गम गया हुआ था, तो इस तरह से आप अपना आकलेंग कर सकते हैं, उसके बाद, अगर बात करें कि इस साल cutoff क्या रहेगी, इस साल की cutoff क्या रहेगी, अगर trainee agree की बात करें तो देखिए, पिछले बार जो cutoff गया था, वो 75.75 गया था, उसके पिछले साल भी इतना ही क्या सपास गया था, 74.75, 2018 में, ठीक है, तो इसके बाद, इस साल की अगर बात करें, 20,20, that is 2020 की अगर बात करें, तो इस से आप almost 5% extra लेकर सकते हैं, 5% extra लेकर चल सकते हैं, मतलब आप sure रहेए कि 75 to 80 की बीच आपको marks लाना होगा, मतलब आप 77, 78 से ज्यादा, क्योंकि इस बार का cutoff होगा, वो इससे ज्यादा ही होगा, as per competition, तो आप 80 स्कोर करने का कोशिस किजिए, तो ये रहेगा इस बार का cutoff, मतलब almost general cutoff आप 80 लेकर चलिएगा, तो इधर आपको 76 लाना होगा, इधर 73 लाना होगा, इधर 60, 72 लाना होगा, तो इस तरह से cutoff जा सकता है, ये आप निशिंत रहेए, इसी तरह से इसमें भी cutoff जा सकते हैं, 61.50 गया हुआ था, ट्रेणी मार्केटिंग के लिए, देखें मार्केटिंग में थोड़ा सा cutoff काम जाता है, क्योंकि उसमें कुछ question थोड़ा सा differ करता है, मैं ये भी बताऊंगा कि कौन से trade के लिए, कौन से post के लिए, कौन सी question किस तरह के पूछे जाते हैं, कौन कौन से subject included होते हैं, तो सबसे पहले ये देखें 61.50, इसमें आप लेकर चलिए, कि इस बार 70 से नीचे cutoff नहीं जाने वाला है, आप 70 लेकर ही चलिए, उसके बाद अगला post है training store, इसमें 63.75, इसमें बहुत जादा cutoff नहीं जाता है, तो आप 70 के आजपास लेकर चल सकते हैं, देखें मैं कुछ marks extra इसलिए बता रहो कि कि देखें कोई भी perfect बता नहीं सकता, मगर हाँ जरूर है कि पिछले बार से इस बार का cutoff ज्यादा रहेगा, और अगर आपको पिछले बार का cutoff पता है, तो इस बार का cutoff का आप आकलन कर सकते हैं, तो आप almost दिमाग में ये set करके रखिए, कि इससे ज होता है, section B होता है, दो section होते है, section A plus section B, ठीक है, इसमें क्या है, कि multiple choice questions होगे, with negative marking, देखिए, 2018 में जो exam होगा था, उसमें negative marking नहीं थी, फिर भी cutoff इसी के असपास गया था, अब जब negative marking येंगा है, फिर भी cutoff होतना ही गया, तो ये आप कह सकते हैं, कि cutoff जो है, वो कम नही हो रहा, बढ़ रहा है, irrespective of having negative marking, तो 0.25 negative marking है, मतलब 1, 4 है, 4 questions आप गलत करेंगे, तो एक number आपका, कटेगा, तो section A और section B होता है, section A और section B भी मैं बताऊंगा, कि इसमें क्या-क्या होता है, अब syllabus की बात करते हैं, वो मैंने बताया, कि दो पार्ट होगे, एक पर्ट होगा 70 questions का, दूसरा पार्ट होगा 30 questions का, ठीक है, अब चलिए आगे बात करते हैं, syllabus and pattern of the examination, देखें, इसमें क्या होगा, कि easy to moderate, मतलब easy होगा, 40% average, 40% tough, 20%, तो इस तरह से question बनाते हैं, ऐसा लिखा हुआ है, मगर almost आप देखिएगा, जब question में exam दीजिएगा, तो आपको लेगे, कि almost सब उसे type के question से, थोड़ा एक दो question, difficult आपको लेगा, और मैं आपको ये बता दूँ कि, variety से ज़्यादा question होते हैं, तो हर एक crop की varieties आप जरूर रट कर जाए, एकदम fix, variety से question एकदम होते हैं, variety आपको रटेवे होने चाहिए, उसके बाद, आगे चलिए बात करते हैं, जो जो कुछ भी पढ़ा है, उससे related पूरा question होगा, simple section A की बात हो रही है, जो 70 questions आपके होंगे, तो इसमें ये भी मैं बताते चलूँ कि, trainee agree के लिए 70 questions है, बेसे agriculture से होगा, इसके लिए आप नेम राचुनदा, आक बंद करके पढ़ लें, पूरा रटा हुआ होना चाहिए, उ इनी marketing के लिए, all subjects होगा, सिर्फ agricultural economics नहीं होगा, उपर में agricultural economics को mention किया गया, मतलब agricultural economics होगा, और all subjects होगा, agriculture related, agriculture economics छोड़ करें, इसमें नहीं, अगर A1 की बात करें तो, मतलब आप complete ये लेकर चलिए, कि BCAG के सारे questions होगे, agriculture economics पे इस पे जादा थोड़ा जोर दिया जाएगा जो marketing से भरेंगे form, उसके बाद है training store, agri, entomology and plant pathology से question इसे में होते हैं, अलग से मतलब, अलग से कुछ नहीं होता, उसी में होता है, बट कूस number of question, जैसे अगर बाकी subject से 10 है, तो इसे हो सकता है, 15 question हो, 20 question हो, और सारे subject के question रहेंगे, agriculture से related, जो BCAG में आपने पढ़ा है, तो इसके लिए आप नेमरा सुनदा पढ़ सकते हैं, चलिए उसके बाद बात करते है, trainee technician, diesel mechanic, देखें, कुछ लोग ऐसे हैं, जो इस post के लिए अपलाई किया होंगे, तो इस वीडियो के मातलब से उनको भी information मिल जाएगे, diesel mechanical के लिए देखें, tractor या machine trade से, जिस trade से आपने किया है, उससे question रहेगा, simple सा बात है, trainee technician, machine man, तो machine man trade से जो किये है, उनका question उसी से रहेगा, उसके बाद technician electrical auto electrician trade, auto electrician trade, मतलब इसी subject से आपका question रहेगा, वेलडर हैं, तो वेलडर से रहेगा, blacksmith है, तो blacksmith trade से question रहेगा, जिस trade से एकदम ढरना नहीं है, आप जिस trade से, जिस सबजे से आपने graduation किया है या जिससे आपने डिग्री लिया है जिस बेसिस पर आप अपलाई कर रहे हैं उसी से basics question होते हैं बहुत tough questions भी नहीं होते हैं तो इस तरह से देखिए trainee quality control की उसी के लिए अगर बात करें तो seed technology से ज्यादा question होगा certification से related certification जो होती है seed की उसे related होगा और agriculture के related सारे question होगे बेसी agriculture में जो भी आपने पड़ा है अस्टेनों के लिए देख लिए आप question होगा 12th level and graduation levels का अब part B की बात करते हैं जो part B है section B जिसमें 30 questions होंगे तो 30 questions किस-किस से होंगे general aptitude and general aptitude से question होगा जिसमे numerical ability maths के कुछ questions होते हैं बहुत easy questions होते हैं आप देखते ही बना दोगे बट कभी न कभी आपको reasoning बना हो रहे रहे न चाहिए यह से सी लिवल का होता है नतलब उसी पैटरन पर होती है logical reasoning logical reasoning banking level का नहीं होता यह से सी लिवल का होता है general English English बहुत simple होगा English आप प्रिवियसर का SSC का question अगर बना लेंगे तो आपकी English कवर हो जाएगी उसका बाद current affairs current affairs पर बहुत ज्यादा focus करनी की ज़रूरत नहीं है अगर आप current affairs छोड़ा मोड़ा related है या उसे aware हैं तो आप question बना लेंगे मगर इस पर ज्यादा focus ना करें बाकि इन सब सब्सक्राइब करें क्योंकि cut up के हिसाब से आप अगर इन सब चीज़ फोकस करके marks उठा लेते हैं तो आपके selection से हो रहा है computer computer से भी question होता है computer के कुछ easy questions होते हैं बहुत आप questions नहीं होते हैं और computer के questions मैं इसी चैनल पर आपके लिए डालूंगा तो आप उसके लिए निश्चींत रहे हैं ग्रेजिव सेने 10 प्लस टू लेबल के आसपास का question होता है कि यह अगर ट्रेनिंग के लिए अब बात करते हैं senior trainee के लिए senior trainee में जो cut off था trainee agriculture के लिए यह production से रिलेट करते हैं जहां पर agriculture लिए वह production है मतलब सीड प्रोडक्शन से रिलेटेड काम है जो पहले प्रोडक्शन होगा फिर marketing में जाएगा तो मार्केटिंग वाले लोग फिर मार्केटिंग करेंगे तो अब इसमें बात करते हैं cut-off की तो cut-off जो जेनरल के लिए था हुआ 75.75 मतलब अल्मोस्ट वाई cut-off जाता है तो 75.75 आप अल्मोस्ट लेकर चलिए कि 80 से नीचे cut-off नहीं जाने वाला इस बार एकदम mindset रख लेना है कि 80 से नीचे cut-off नहीं जाने वाला 70 max उधर और 30 max इधर मतलब अगर आप इधर 20 max भी ले आते हैं और इधर 60 ले आते हैं तो आप qualified है यह आपको target लेकर चलना है 60 plus 80 60 plus 20 that is 80 यह target आपको लेकर चलना है तो यह देखिए cut-off है earn reserve के लिए 75.75 OBC के लिए 74.50 जस्ट एक नमबर का 1.25 का है difference SC के लिए 65 और HT के लिए 63 बाकी other PH के लिए 62.50 68.50 इस तरह से cut-off था इसका तो पिछले बार जो पोस्ट आये थी trainee agriculture के लिए आये थी तो इसलिए उसी के cut-off अवेलेबल है और trainee अगर marketing की है इस बार marketing अगर पोस्ट है तो trainee marketing के लिए वही almost cut-off होता है जैसे 74 है 75 है तो हमको लगता है कि या जैसा उसके पहले गया था cut-off तो उसके इस आपसे यह अगर हम बोल रहे हैं कि trainee का जो cut-off गया उसके बाद senior trainee agriculture के लिए जो 80 marks के cut-off है उससे एक number आप नीचे रख सकते हैं तो अल्मोस्ट वही matter है इसमें भी चलिए आप बात करते हैं इसके syllabus की examination और pattern की pattern क्या रहेगा senior trainee agriculture के लिए देखे section A section B section B सब में वही common है math English reasoning computer सब में वही common है 70 plus 30 का ratio है चलिए आप बात करते हैं किसकी subject से आपके questions हो सकते हैं senior trainee agriculture से अगर आपने form भरा है तो agronomy होगा seed technology होगा plant breeding and genetics होगा इतने से होगे देखे trainee के लिए जो आपने form भरा उसे BC agriculture से related सारे questions होगे जितने भी questions possible है सारे हो सकते हैं बट इसमें क्या है senior trainee agriculture के लिए agronomy, seed technology, plant breeding and genetics जो आपके 70 questions हैं यही तीनों subject के इर्दगीद रहेंगे कुछ-कुछ questions आपको इधर-इधर के मिल सकते हैं इसलिए आप बाकी subjects को एकदम ignore ना करें और ignore क्या करना है बाकी subjects आप पढ़े हुए हैं मगर इन तीनों subject को अच्छे से पढ़ना है इससे ज्यादा question होगे और basic पे ज्यादा ध्यान दिजेगे यह नहीं कि बहुत high level का पढ़ रहे हैं पता चला कि basic पूछ दिया तो हमको basic पता ही नहीं तो basic questions होते हैं बस score अच्छा करना होता है senior trainee HR इस पर बात ही नहीं करना है human resource जो HR वाले है HR से apply करेंगे वो इस पर ध्यान दे सकते हैं labor law organization behavior यह सब subject से questions हो सकते हैं उसके बाद senior trainee logistics के लिए देख सकते हैं basic agriculture से related जितने भी questions possible है वो पुछे जा सकते हैं ABM से question रहेगा material management से रहेगा supply chain management से रहेगा फिर senior trainee quality control इसमें important है फिर वही same चीज agronomy state technology and plant branding and genetics से इसके लिए कोई अलग से तैयारी करने की जोरत नहीं है और यह भी है कि आप किसी एक post के लिए apply कर सकते हैं तो जिस post के लिए आप apply करने हैं उसका आप सेले बस देख ले और उसी के हिसाब से अपना तैयारी करें बाकी सेक्षन में में जो है वही है general aptitude होगा logical reasoning होगा English होगा current affairs होगा और computer होगा तो यह finally बात हो गई उसकी senior trainee की आप बात करते है management trainee की देखिए management trainee एक बहुत ही renowned post है और इसकी 40,000 सिर्फ basic salary होती है 40,000 basic plus 50% आप HR, DA, यह सब HR, DA, perks यह सब जोड कर आप इसमें add कर सकते हैं चलिए अब बात करते हैं इसके cut off की देखिए marketing के लिए MT marketing के लिए जो qualification था वो क्या था इसके लिए BACAG plus MBA की वह होना चाहिए या PG की वह होना चाहिए तो देखिए इसके लिए cut off क्या है unreserved के लिए 54 देखिए कितना कम cut off जा रहे है देखिए cut off कम जाने के पीछे reason क्या है cut off कम जाने के पीछे reason है कि इसमें जो questions का label होता है वो थोड़ा tough होता है तो tough question होता है इसलिए cut off इसके कम जाते है 54 जेनल के लिए OBC के लिए 51.25, SC के लिए 43, HD के लिए 38 और अब बात करते हैं empty production की empty production में unreserved category के लिए cut off गया था 55, OBC के लिए 53 और HD के लिए 44.50 आपको लग रहा होगा कि marketing में ज्यादा cut off है और production में उल्टा बोल रहा हूं में marketing में कम cut off है और production में ज्यादा cut off जाने के पिछे reason क्या है कि इसमें ऐसे लोग apply करते हैं जिनको अपने subject पे पकड़ है अपने subject पे पकड़ है इसमें क्या है कि MBA वाले भी apply करते हैं तो MBA वाले लोग marketing और ABM यह यह सब चीजों पर ज्यादा देते हैं तो बेसिक थोड़ा सा उनका डगमगा जाता है तो cut off फोड़ा सा कम जाना ही है उसके बाद है MT QC के लिए तो unreserve का cut up गया था 57 देखिए इन सब सबसे ज्यादा cut up गया था कि उसी का 57 और 53.75 OBC के लिए चलिए आप बात करते हैं इसके pattern of examination की तो सबका pattern almost वही है 70 is to 30 और सब में math English reasoning computer यह पूछा जाएगा का 0.25 का negative marking है बस जो differ करता है यह 70 questions section A section B section A differ करता है सबका time 2 hours ही है तो आए इसमें देखते हैं कौन से post के लिए कौन सा subject prefer करेगा यह management training production से अगर आपने form भरा है इसमें level देख लेते question का कैसा रहेगा easy 20% होगे average 40% और tough जो होगा वो 40% होगा तो प्रोडक्शन के लिए अपने form भरा है तो एक्रो नॉमी सीट टेकनोलजी प्लांट ब्रेड़ेगा इन जेनेटिक सा एक्री बिजनस मैनेजमेंट देखिए senior training के लिए तीनों तो पढ़ना ही है management training quality control के लिए अगर बात करें तो agronomy, seed technology, plant breeding and genetics ये तीन चीजों से आपके question रहेगी और quality control में cut-off भी ज्यादा था तो मैंने उसके cut-off की बात नहीं की, empty में हो सकते हैं इस बार cut-off ज्यादा जाया इसमें almost बराबर ही जाता है 54 अगर cut-off गया थो तो आप मान कर चलिए कि 56 या 58 के आच पास cut-off जाएगा मतलों दो से तीन नमबर आप extra लेकर चल सकते हैं अगरे बात करें तो एक्रोनोमी से टेक्नलोजी प्लांट ब्रेंड इंग जिनिटेक्स यह तीनों तो रहे गा ही एक्री कल्चर मार्केटिंग इसमें extra एड हो रहा है जो प्रोडक्शन था उसमें एक्री बिनियस मैनेजमेंट से भी क्वेस्चन था ही तो इसमें एक्री कल क्वेस्चर मार्केटिंग से क्वेस्चन एड होता है कि अब बात करते हैं ट्रेनी मैनेजमेंट ट्रेनी एचार के लिए चार में का इंडिस्ट्रियल रिलेशंटिफ लेवर लाव ऑर्गनेशनल भी है जो कुछ आपने पढ़ा है अपने मैनेजमेंट के दोरान उससे आप का क्वेस्चन रहे गहीं उसके बाद है लीगल के लिए एंटी लीगल के लिए तो यह खेर हम लोगे कंसर्ण का नहीं है मगर जो लोग इसके तैयारी कर रहे हैं अगर इस वीडियो को देख रहे हैं तो उनके लिए यूसफुल हो सकता है और मैं आपको बता दूँ इस वी अपसे आप जॉइन करके येये प्राप्त कर सकते हैं यह थी यह था पमप्ली वीडियो आपअट इस इंफोर्मेशन मैं आष्ण करतूं आपको वीडियो बहुत हीं इंफॉरमेटिव लगा होगा और वागई में इंफॉरमेटिव है अगर आप इस पैटन पर तैयारी करत तो इस पे मैंने एक वीडियो बनाया है और आप मेरे playlist में जाकर देख सकते हैं क्योंकि जो इस में job कर रहे हैं वो अच्छे से बदा सकते हैं तो मैं almost यहाँ पे 2.5 साल से काम कर रहा हूँ तो आपको बता सकता हूँ कि आपको किस तरह से त्यारी करनी है और after absorption या आपकी selection हो जाती है उसके बाद आपका role क्या होता है तो इस वीडियो को भी देखना ना भोले तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगर आपकी further कोई queries रहती है तो आप please वीडियो में comment करें और मैं वहीं पर आपको reply करूँगा हो सकता है आपकी queries important हो तो उस पर एक वीडियो भी आ सकती है thanks for today, bye bye